हेलो एवरीवन, आप सोच रहे होंगे कहाँ गई, दिखाई नहीं दे रही, केवल गमले दिखाई दे रहे हैं। रुको ज़रा, मैं आपके लिए लेने गई हूँ एक सीक्रेट पौधा जिससे हम एक से हज़ार बनाएंगे। <laughs> हज़ार नहीं मतलब 10 बनाएंगे। देख सकते हैं आप, मेरा ये money plant, sorry snake plant कितना बड़ा हो गया है। तो इससे आज हम इसका dividation करेंगे, मतलब मल्टीपल पौधे आप कह सकते हैं कि मल्टीप्लाई करेंगे इसको। तो ये इतना सुंदर पौधा हो गया है, बहुत सुंदर। और ऐसे ऐसे मेरे पास दो हैं, पहले मैं अभी एक का ही कर रही हूँ, दूसरे का बाद में करेंगे। अगर ये अच्छे से सक्सेसफुल होता है तो दूसरे वाले का भी करेंगे। तो अभी देखो कितनी इजीली निकल गया है। मैं पानी दे के छोड़ दिया था इसमें कि ताकि आसानी से इसकी रूट डिस्टर्ब हुए बिना पौधा निकल जाए। तो फ़िलहाल ये गीली मट्टी थी तो आराम से मैं इसको निकाल पाई। और कुछ नहीं करना है आपको, गमले को लिटा के और आप हल्का सा इसको सहारा देंगे बाहर की तरफ तो ये निकल आता है। तो अभी देख सकते हैं आप इसकी पत्तियां कितनी बड़ी बड़ी होगी यार। इसको कोई खाद नहीं चाहिए होती पौधे को, ना ही इसको आपको अगर पानी देना भी भूल जाते हैं ना एक आध दिन, तो ये इतनी जल्दी मरता भी नहीं है। ये अपनी पत्तियों से, जड़ों से पानी लेता रहता है। बहुत अच्छा पौधा है, ऑक्सीजन रिच है। इंडोर भी कह सकते हैं, आउटडोर भी कह सकते हैं, आप कैसा भी कह सकते हैं। अधिकतर आपने देखा होगा इंडोर ज़्यादा लगाते हैं लोग इसको, जहाँ पानी की मतलब धूप की पानी की कमी होती है तो वहाँ आप इसको लगा लिए, ये इजीली चल जाता है। तो इस तरह इसके जितने भी ट्यूब इसमें बने हुए हैं तो इनको ऐसे इनकी जड़ों को हल्का हल्का सा हिलाते हुए मैं सबको अलग अलग कर रही हूँ। और मट्टी देख सकते हैं आप कितनी भुरभुरी है, बिल्कुल भी चिकनी मट्टी नहीं है। मेरे किसी भी पौधे में आप अगर आप देखेंगे तो मैं हमेशा रेत वगैरह मिला के ही मट्टी तैयार करती हूँ। और अब तो मुझे बाहर से मट्टी लेने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती, क्योंकि मैं जितनी भी पत्तियाँ पौधों से निकलने वाली मट्टी को और पत्तियों को सबको एक साथ करती रहती हूँ, तो वो मट्टी और भी उपजाऊ हो जाती है। शुरू शुरू में मैं मट्टी मतलब मुझे लानी पड़ी थी, लेकिन अब तो मैं इसी से काम चल रहा है। जितना भी मेरा किचन का वेस्ट होता है, गार्डन से पत्तियां निकलती हैं, उन सबको यूज करती हूँ पौधे लगाने में ही। और ये देख सकते हैं आप, मैं इजीली आराम से निकाल पा रही हूँ सारे ही पौधे। आपके पास भी अगर इस तरह का कोई पौधा है तो एक से आप जितने भी ये हैं सबको अलग अलग लगा दीजिए और ये 5-6 महीने में फिर से अपने आपके गमले को भर कर तैयार कर देंगे। तो ये सबसे अच्छा है, इसमें आपको कोई मेहनत नहीं करनी, एक बार लगा दीजिए छुट्टी, कटाई छटाई ना ही इसकी पत्तियां गिरती हैं। देखो छोटे छोटे से बेबी प्लांट भी इसमें निकल रहे हैं। और ये जो इस समय मेरे हाथ में है ना, ये इसका मदर प्लांट था, ये वाला मैंने लगाया था। इससे ये इतने सारे बन गए हैं, इसके चारों तरफ से निकल आई हैं पत्तियां। तो लगभग मेरे पास 10 या 11 पौधे निकले हैं। जितने मेरे पास गमले होंगे, किसी में एक किसी में दो करके मैं आज लगाने वाली हूँ।
और ये बिल्कुल बेस्ट सीजन है, अभी आप पूरा अप्रैल इनको लगा सकते हैं। अप्रैल में ज़्यादा टाइम तो नहीं बचा है, बट आप लगा सकते हैं इसको। और ये इसको आप इस वाले पौधे को आप किसी भी मौसम में लगा सकते हैं। इसके लिए आपके पास कोई ऐसी बाउंडेशन नहीं है कि नहीं अब नहीं लगा सकते। और अगर आपको लगता है कि आपके यहाँ ज़्यादा धूप है, मतलब पूरा दिन धूप में रहते हैं पौधे, तो आप अब मत लगाइए। फिर आप इसको जब बारिश स्टार्ट हो जाएगी तब लगा लेना। तो इसके लिए मैंने ये छोटे छोटे से 6 गमले लिए हैं और बाकी 1-2 गमला और खाली करके मैं देखती हूँ, क्योंकि पौधे ज़्यादा हैं तो सारे एडजस्ट मेरे को करने हैं। दिवाली के दिए इस तरह काम आते हैं, सब में एक एक दिया उल्टा करके रख दिया है, जो होल बने हुए हैं गमलों में देख सकते हैं आप। अगर आपको कंकड़ नहीं मिलती हैं, ईंट नहीं मिलती है दियों पर गमलों में रखने के लिए, तो आप इस तरह दिवाली वाले दियों का इस्तेमाल कर सकते हैं। मिक्स खाद भर देंगे और जो एक्स्ट्रा जड़ है उसको काट देंगे और बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हम इसको नहीं करेंगे। अगर आपको लगता है कहीं हल्की सी गलन है या फंगस है तो उसको भी आप निकाल सकते हैं, अभी चेक करके लगा दीजिए। और ये इस तरह खड़ा करेंगे और इसमें सारी मिट्टी हम फिल कर देंगे। इसी तरह हमें सारा ही लगाना है। ये टब में जो मिट्टी है इसमें मैंने खाद वगैरह मिला के तब बिल्कुल ओके करके रख रखी थी पौधे लगाने के लिए। मेरी मिट्टी हमेशा ऐसे ही वेल ड्रेन सोइल जिसको बोलते हैं वो होती है। तो अभी मैं सारे एक एक करके इन्हें सबको इस तरह लगा दूंगी और अच्छे से लगाना है क्योंकि पौधे लंबे हैं, अभी सिंगल है। चाहे तो अगर आपको लग रहा है पतली पत्तियां हैं तो आप किसी सूखी डंडी का सहारा भी इन्हें दे सकते हैं, पर मुझे नहीं लग रहा कि सहारे की ज़रूरत है क्योंकि मैंने बहुत अच्छे से दबा दबा के लगा दिए हैं। तो इसी तरह एक और देख लीजिए आपको कैसे लगाना है। तो इस तरह मैंने सारे लगा दिए, जिस गमले में से निकाला था 2 पौधे उसमें लगा दिए। अभी मेरे पास 2 ये पौधे बचे हैं, इन्हें भी मैं लगा दूंगी। तो ये स्पाइडर प्लांट था मेरा एक, इस वाले ऐसे ही सेम गमलों में लगाए हैं ना, तो उसी का मैंने गमला निकाल लिया, उसको किसी और में शिफ्ट करूँगी। और वीडियो आपको पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कर देना, और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो देखने के लिए। मेरे चैनल पे सभी तरह की वीडियो हैं, आप चैनल पर जाके एक बार चेक कर सकते हैं। पसंद आए तो देख सकते हैं, नहीं तो वापस भी आ सकते हैं। तो मेरे कम से कम ये 8 2 4 6 8 गमले तैयार हो गए हैं, देख सकते हैं आप। 10 पौधों को मैंने 8 गमलों में लगाया है क्योंकि और गमले मेरे पास इस समय नहीं थे, तो मैंने 8 में ही सारों को लगा दिया है। तो आप 1 से 10 इस तरह बना सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर देना। बाय बाय, मिलते हैं फिर। राधे राधे।